A very good evening all of you, Dakshita, Angel, Rachit, Kanav. बेटा मेरी आवाज़ आ रही है आपको?
Yes sir.
Yes.
And मेरे ऑफलाइन बच्चे जो मेरे सामने बैठे हैं। बेटा अब सिलेबस हमारा ख़त्म हो चुका है, रिविजनरी हमारी क्लासेस ख़त्म हो चुकी हैं। अब टाइम आ गया है, कहते हैं ना जूता जब चमकाना होता है तो पहले पॉलिश, पूरे साल पॉलिश लगाई जाती है बेटा रचित, यस और नो?
Yes sir.
फिर उसके बाद उसको जूते को चमकाने के लिए क्या किया जाता है? ब्रशअप किया जाता है उसे।
Yes sir.
आज वो टाइम आ गया, अब अब चमकाने का, जूता चमकाने का टाइम आ गया। अब तुमको तुम्हारा दिमाग चमकाने का टाइम आ गया जो तुम्हें सीबीएसई में हंड्रेड मार्क्स दिलाएगा। और अगर अब आपने ये अपनी लापरवाही करी तो इसके जिम्मेवार आप होंगे। सवारी अपने सामान की जिम्मेवार खुद है, मैं अब इसके बाद कोई जिम्मेवारी नहीं लूँगा आपकी। तो सबसे पहले आपको पता है, आपको टारगेट SAMPLE PAPER 2024 की हार्ड कॉपी आप सबको दे दी गई है। सबसे पहले मैं thanks करना चाहूँगा डॉक्टर विनोद सर का, जिन्होंने इतने अच्छे पेपर बनाए आपके लिए, और एस विशेष एंड कंपनी जिन्होंने ये पब्लिश किया, उनका भी मैं thanks करना चाहूँगा कि बच्चों के फ़ायदे के लिए इतनी अच्छी किताब निकाली है। मैं इसका कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, वाकई अभी आप खुद सवाल देख के बताएंगे कि हाँ आपके दिमाग में अकाउंट्स को कैसे रीड किया जाता है, कैसे सवाल फ्यूचर में आपसे पूछे जा सकते हैं। और ये सिर्फ सीबीएसई में काम नहीं आएंगे, आपके सीयूईटी में भी काम आएंगे। और अगर आपने ये मेरे साथ SAMPLE PAPER सारे कर लिए तो आपको गारंटीड कहता हूँ आपका डोमेन का जो सब्जेक्ट सीयूईटी में आना है उसमें आप 200 में से 200 नंबर लेकर आओगे, और अकाउंट्स में 100 में से 100 ला सकते हो अगर आपने ढंग से सवाल को पढ़ लिया, क्योंकि आता आपको सब कुछ है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए हम पेज नंबर आप टारगेट का करेंगे 87 नंबर पेज ओपन करेंगे आप। पहले का जो सेट नंबर 1 है इसके अंदर सीबीएसई हब है, यानी कि वो सीबीएसई ने SAMPLE PAPER इशू किए हैं। सेट नंबर 2 मतलब पेज नंबर 87 से डॉक्टर साहब के अपने पेपर प्रैक्टिस पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। 87 नंबर पेज आप ओपन करेंगे अपनी बुक का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा, टाइम ना ज़्यादा ख़राब करते हुए। ये रहा आपकी स्क्रीन पर सवाल, mock test number 5, the question number 1 on your screen. Mohit, एक दो क्वेश्चन मैं पहले 5-7 क्वेश्चन खुद कराऊंगा ताकि आपको एक आइडिया लगेगा कि पेपर में जो सवाल का जो शॉर्टकट तरीका है, क्योंकि एमसीक्यू में सबसे बड़ी बात है या तो जीरो है या हीरो है। दूसरी बात, इसमें कोई फॉर्मेट नहीं बनाना होता, आपकी रफ की कैलकुलेशन भी चल सकती है, पर रफ भी ऐसी जगह होना चाहिए कि ताकि आपको खुद पता लगे, पता लगे आप ही अपनी कैलकुलेशन में खो गए। सवाल की जो कैलकुलेशन करनी है वो एक सेपरेट लाइन खींच के करना और आपको ये पता लगना चाहिए, और each and every answer with the new page. But MCQ तो आप कर सकते हो, राइट दक्षिता बेटा?
Yes sir.
जानवी बेटा कैमरा ऑन करो।
सर मैं गाड़ी में हूँ, मैं आपके वहीं आ रही हूँ, बस आ जाऊँगी थोड़ा पंद्रह पाँच दस मिनट तक आती हूँ।
Okay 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 okay. Mehul बेटा मेरी आवाज सुन पा रहे हो आप?
हाँ जी sir.
Angel,
Yes sir.
Ayushi Agarwal, Okay.
Yes sir.
तो फर्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर आया, Mohit, Raghav and Vinod are partner sharing profit and loss in the ratio of three to two to one. Satish was admitted as a new partner of one tenth share. Mohit is to retain, underline the word Mohit is to be retain is original share. Mohit कौन से वाला था? पहले वाला पार्टनर था, इसका शेयर वो का वही का वही रहेगा, राइट। पहले पाँच सात सवाल मैं भी कराता हूं आपके साथ, फिर आप करिएगा। और आपने अच्छी भली पता है आपको कि ये सवाल जब मैं स्टार्टिंग में जब मैंने एडमिशन कराया था तो मैंने इस तरह के सवालों को कहा था कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इस सवाल को आप कैसे हैंडल करेंगे? Let total share is one. देखिए मैं कर रहा हूं यहां पर question number one, question number one, ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन, मोहित, क्या क्या पार्टनर के नाम थे? मोहित, राघव एंड विनोद। मोहित, राघव एंड विनोद, इनकी रेशियो थी three to two to one. Mohit का ओरिजिनल शेयर वही रहेगा, that is three by six, right. और जो सतीश आया है वो कितने के लिए आया है? वन टेंथ के लिए शेयर के लिए आ रहा है, और आपको न्यू रेशियो निकालनी है। तो आपको पता है let total share is one, let total share is one. S का शेयर क्या है, सतीश का शेयर क्या है, वन बाई टेन, और आपको मोहित का शेयर भी ओरिजिनल शेयर वही रहेगा थ्री बाई सिक्स। तब आप रिमेनिंग शेयर निकाल लेंगे यहां पर, remaining share is equal to one minus one by ten plus three by six. अब आप मुझे इसका रिमाइंडर बताएं पहले क्या आ रहा है। वन माइनस एलसीएम कितना आ गया बेटा, thirty, three plus fifteen, one minus eighteen by, ये कितना आ गया बेटा रिमेनिंग बताइए, बारह बटा तीस आ गया कि नहीं आ गया? दक्षिता बारह बटा तीस आ गया। मेहुल,
Yes sir.
Yes sir.
अब ये जो बारह बटा तीस आया ये किससे बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है राघव एंड विनोद से। तो जो रिमेनिंग शेयर है, अब बताइए आपका एम का न्यू शेयर क्या हो जाएगा बेटा? एम का न्यू शेयर तो बेटा वही रहेगा three by six, right right Riddhi
Sir एक बात बताओ, थ्री प्लस फिफ्टीन ट्वेल्व कैसे हो गया?
है? अरे भाई वन में से माइनस करना, थोड़ा सा एडवांस क्या कर दिया, तुम तो उड़ गए यार,
अच्छा ठीक है, सॉरी।
यार हद हो गई यार। ये देख,
तो मैं पाँच दस मिनट में कैमरा ऑन कर लूँगा।
ये गुरुजी ये मैडम ये कैसे हुआ, अब
आ गया।
आ गया, मतलब एक स्टेप जंप क्या मार दिया, सब बंदर की तरह टापने लग गए, हाय हाय ये क्या कर दिया। समझ आ गया अब?
Yes sir.
अब ये रिमेनिंग शेयर जो है वो किसके बीच में बटेगा? ये बंदर बाट किसमें होगी?
आर और वी में होगी। In which ratio? Two is to one. तो अब बताइए राघव का नया शेयर क्या होगा? कितना बचा था? बारह बटा तीस का कितना हो जाएगा? टू बाई थ्री, राइट वसला? सुहाना समझ में आ रहा है? और विनोद जी का क्या शेयर हो जाएगा? विनोद न्यू शेयर बारह बटा तीस का वन बाई थ्री, ये कितना आ गया? चौबीस बटा नब्बे, बारह बटा नब्बे। और सतीश का शेयर क्या था? वन बाई टेन, ये था कि नहीं था? दक्षिता समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा?
Yes sir.
Madhav, Janvi,
Yes sir.
तो अब आपकी नई रेशो क्या हो गई?
Yes sir.
Three by six is to twenty four by ninety is to twelve by ninety is to one by ten. इसको नौ से मल्टीप्लाई कर दूं, नौ से डिवाइड कर दूं, कोई दिक्कत? इसको पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दूं, पंद्रह से डिवाइड कर दूं, कोई दिक्कत? तो रेशो क्या बन गई? Forty five is to twenty four is to twelve is to nine. ये बन गई कि नहीं बन गई? रचित अरोड़ा जी, यस और नो?
Yes sir.
कौन सा ऑप्शन है? कौन सा option? Answer number C, option number, answer number C. Anand साहब समझ में आ गया? कमल आनंद,
यस sir Kanav.
कोई डाउट इसमें? नमस्ते बेटा।
No sir.
एंजल कोई डाउट? जानवी कोई डाउट?
No sir.
रचित जी आपने क्वेश्चन रीड कर लिया?
Yes sir.
Interest on capital is, underline the word, not provided to the partner if capital contribute by the partner are same and profit share is equal. आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि डॉक्टर साहब ने जो ये पेपर बनाया totally based on the NCERT. NCERT के ऊपर जो हमारा सिलेबस है एनसीईआरटी में, और, और कोई भी सवाल ऐसा नहीं है जो एनसीईआरटी में जिस चीज़ का डिस्कशन किया ना किया हो वो इसमें सवाल ना हो। इस असर्शन को मैं पहले समझाना चाहूंगा आपको। आपको सवाल की जो पहली लाइन पढ़ के रट्टाफिकेशन लगाने का मन कर रहा है, आपको असर्शन समझ ही नहीं आई है। बताइए कितने जने ऐसे हैं जो इसका भाव समझ पा रहे हैं कि असर्शन कहना क्या चाहता है? बताइए, अगर आपको कोई भी मुझे बता सकता है कि ये कहना क्या चाहता है। देखिए इसका मतलब क्या, ये क्या कहना चाहता है कि interest on capital not provided the partner if partner contribute by the partner are same and profit share is equal. अब आपको मैं इसको एक न्यूमेरिकल समझाना चाहूंगा आपको। मान लीजिए रिद्धि और सिद्धि दो पार्टनर हैं, रिद्धि और सिद्धि दो पार्टनर हैं, ये कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं एक लाख रुपए, एक लाख रुपए। आईओसी की जो रेशियो आईओसी है at the rate of ten percent per annum और profit before interest let से आपका है तीस हजार रुपए, राइट। अब आप मुझे ये बताओ, अगर मैं रिद्धि और सिद्धि का टोटल देखना चाहूं कि रिद्धि और सिद्धि को क्या मिला, आईओसी मिली टेन परसेंट के हिसाब से, रिद्धि को कितना मिला? टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। अब आपका प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट तीस हजार था, इसमें से बीस हजार आईओसी का चला गया, डिविजल प्रॉफिट कितना आया? दस हजार। अब रिद्धि और सिद्धि की रेशो देनी रखी, इक्वल हो गया, इक्वल हो गया तो डिविजल प्रॉफिट कितना आया? पांच हजार, पांच हजार। अब आप ये बताइए रिद्धि को कितना मिला? पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। आयुषी अग्रवाल पंद्रह हजार, पंद्रह हजार मिला।
Yes sir.
अब मान ले इस सवाल के अंदर ये आईओसी होता ही ना, तब भी रिद्धि और सिद्धि को कितना, कितना मिलता? पंद्रह पंद्रह मिलता कि नहीं मिलता? <laughs> तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लगाने का क्या फायदा हुआ? मैथमेटिक्स समझ आ गया कि नहीं आ गया? तुझे क्यों हंसी आ रही है यार? नहीं पढ़ना है तो चले जाओ यहां से, तीनों जने चले जाओ आज तुम। मैं तेरे को वंश आहूजा तेरे को भी कह रहा हूं और मोहक अरोड़ा तुझे भी कह रहा हूं। भाई दोनों ही हंस रहे हैं ना, फिर बदतमीजी मुझसे बर्दाश्त नहीं है, चले जाओ घर से, यहां से चले जाओ। अब यह बताइए इस केस में जब आपकी कैपिटल इक्वल है और रेशियो इक्वल है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल प्रोवाइड करने का कोई फायदा ही नहीं है। रचित जी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
आगे सर।
क्योंकि जो आपका नेट प्रॉफिट है एंड में पार्टनर को तो वही मिलना है, चाहे जैसे मर्जी, चाहे सारा आईओसी के रूप में बांट दो, चाहे सारी सैलरी के रूप में बांट दो, पर अगर इक्वल रेशियो हुई तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लगाने का फायदा कब है? या तो कैपिटल इक्वल हो, प्रॉफिट रेशियो अनइक्वल हो, या प्रॉफिट रेशियो इक्वल हो, कैपिटल अनइक्वल हो। रचित समझ आ गया? आयुषी अग्रवाल,
Yes sir.
Ananya, Ridhima Negi, Madhav, Janvi, Garvit, Aryan Garg,
Yes sir.
Yes sir.
Kanav Anand, Angel, Mehul Narang, समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Dakshita, Garvit Soni,
Yes sir.
Yes sir.
कहानी समझ में आ गई? तो ये बताइए अब अगर मैं इस बात को लेके अब डिस्कस करूं कि interest on capital is not provided if the capital contributed by the partner are same and profit is equal, तो ये क्या है, करेक्ट है कि नहीं है?
करेक्ट है कि नहीं है? आयुषी अब बता, जो पहले जब सवाल हमने शुरू किया था उसको असर्शन को पढ़ने में और अब असर्शन को समझने में जमीन आसमान का फर्क हो गया कि नहीं हो गया? रचित जी यस और no? Rachit Arora ji,
Yes sir.
और आपके नंबर जो कटते हैं वो असर्शन रीजनिंग में कटते हैं। अब आ जाओ, इसका मतलब ये करेक्ट है। अब आ जाओ, the main purpose of providing interest on capital to compensate a partner when capital contribute by him is more than its profit, ये भी सही बात है। अब ये, अब तो मेरे को ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। आयुषी अग्रवाल यस और नो?
Sir.
और ये दोनों आपस में इंटर रिलेटेड है कि नहीं है? तो both assertion reason and correct and correct explanation of A. तो आंसर क्या होगा इसके अंदर? बी। बताइए अब, sorry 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 sorry, question number 3 on your screen. Kantara Limited issued 10,000 equity share of 10 each. First call of rupees was not received on 600 shares. Final call of 3 is not made yet all. Identify the correct answer connecting to the above statement. Subscribed fully paid up, यानी कि सवाल क्या है? सब्सक्राइब्ड कैपिटल के ऊपर है। सवाल क्या है? सब्सक्राइब्ड कैपिटल के ऊपर है। अब यह बताइए, जब आपने फाइनल कॉल मंगाई ही नहीं तो फुल्ली पेड अप तो हो ही नहीं सकता, फुल्ली पेड अप तो हो ही नहीं सकता, यानी कि ये ऑप्शन भी बाहर हो गई और ये ऑप्शन भी बाहर हो गई। मानते हो ये बात? बताइए, दो ऑप्शन तो बाहर हो गई एलिमिनेशन से। रचित जी समझ आ रहा है? आयुषी अग्रवाल,
Yes.
अब दस हजार रुपए पे आपने जब 3 रुपए की फाइनल कॉल नहीं मंगाई, इसका मतलब 7 रुपए मंगा लिए, 70,000 हो गया, और अभी तक शेयर फॉरफिट नहीं हुए, तो क्या लिखोगे? लेस कॉल्स इन एरियर, 2 रुपए कितने शेयरों पे? 600 शेयरों पे, तो लेस कॉल्स इन एरियर 1200, तो कितना आ गया? तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number B is the right answer. समझ आ गया कि नहीं आ गया? बताइए, समझ आ गया? अगले सवाल पे चलते हैं। For dash the amount payable on maturity it's stated, the rate of interest is not stated. आपको पता है डिफरेंट टाइप के हमने डिबेंचर पढ़े थे, ऐसा कौन सा आइटम होती है जिसपे इंटरेस्ट दिया नहीं जाता, उस पर हिंट बताता हूं, मैक्सिमम डिस्काउंट दे दिया जाता है। बीएसटी का Very good, zero coupon bond.
D part zero coupon bond.
Zero coupon bond एक ऐसा होता है जो हाईली डिस्काउंट पे आपको इशू किए जाते हैं, पर उसमें खास बात क्या होती है कि आपको ब्याज नहीं दिया जाता, तो उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन ही नहीं होता। तो answer is zero coupon bond, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट उसमें स्टेटेड नहीं होता, क्योंकि उस पर क्या दिया जाता है? मैक्सिमम discount. समझ आ गया बेटा रिद्धि? चलिए अगला सवाल देखिए। Modi and Yogi are partner firm sharing profit two to one. They decide to change their, ये तो सवाल तुम खुद करके बताओगे, इसमें तो मैं क्या करूंगा, इसमें खुद करो। The answer is one is to one. अब ये वाला सवाल देखिए, इसका और वाला। X and Y are partner sharing profit in the ratio five is to three, their capital balance on first April. जैसे फर्स्ट अप्रैल की बात आए दिमाग में आना opening capital. Twenty three were X sixty thousand fifty thousand as per the partnership deed, interest on capital to provided as a charge, underline the word, underline the word charge. तो जब चार्ज वर्ड दे दिया जाए तो चाहे लॉस ही क्यों ना हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पूरा प्रोवाइड किया जाएगा, right. And profit for the year before providing the above was ग्यारह हजार आठ सौ। How much the profit and loss credit to Y capital. अब आप ये देखिए, आपने बनाया ग्यारह हजार आठ सौ था और interest on capital charge against profit है, आपकी टोटल कैपिटल जोड़ लो, ये शॉर्टकट कैसे आएगा, वन टेन, ग्यारह हजार रुपये आ गया आईओसी, बचा कितना आठ सौ रुपये। आठ सौ रुपये मुझे किसका प्रॉफिट निकालना है, वाई का। वाई का क्या रेशो है, थ्री बाई एट, तीन सौ रुपये प्रॉफिट, तीन सौ रुपये आंसर आ गया कि नहीं आ गया। तो एमसीक्यू का फायदा भी है और नुकसान भी है, क्योंकि इसमें कोई प्रेजेंटेशन नहीं दिखानी, फटाफट आंसर लिखना है, राइट मेहुल।
Yes sir.
अब ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, ये तो आप मुझे खुद करके दिखा सकते हो, ये तो बड़ा इजी सवाल है, करिए आप। देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, पच्चीस सौ रुपये fifteen day of every month, यानी कि मिड ऑफ एवरी मंथ हो गया, और first drawing was made fifteen April and interest charge बारह percent, underline the word per annum. आपको मैं यहां पर रिकॉल कराना चाहूंगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के ऊपर बात, तीन बातें आपकी याद रखनी है मेन आपने। If the date of drawing is not given the question then interest on drawing is calculate on average period. If the word per annum is not given then interest on drawing calculate on whole amount. If the drawing out of capital, if the drawing out of capital, then no interest on drawing charge by the firm. इस केस में आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चेंज हो जाएगा। तो देखिए मैं, मेरा मोटिव सिर्फ SAMPLE PAPER कराना नहीं है, इससे रिलेटेड जितने भी आपके और कॉन्सेप्ट्स हैं उसको भी रिकॉल कराना है। तो यहां पर और दूसरी बात है mid of every month, mid चाहे एक चीज और याद रखना, मिड चाहे क्वार्टर का हो चाहे मंथ का हो, एम कितना आता है सिक्स सिक्स सिक्स, चेक कर लेना आप। तो आपका क्या होगा पच्चीस सौ इंटू एक साल में, हर महीने निकालें, एक साल में कितने महीने होते हैं बारह, पच्चीस सौ इंटू बारह, टोटल फार्मूला क्या होता है, total drawing into rate by hundred into M by twelve, mid of every month में सिक्स बाई ट्वेल्व, बारह से बारह कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट गई, अट्ठारह सौ रुपये आंसर आ गया। बताइए समझ आ गया कि नहीं आ गया रिधिमा नेगी?
Yes sir.
Question number six ये मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, सिर्फ आप इसे रीड करेंगे आप, और इसको कैसे हैंडल करना है शॉर्टकट तरीके से वो मैं बताऊँगा आपको, आप पढ़िए इसे। आइए question number six, Vinod limited invited application for three thousand. Number one, debenture के केस में या शेयर के केस में आपको नम-, सबसे पहले क्या ध्यान रखना है कि रुपीज में है या नंबर ऑफ डिबेंचर में है। Right Madhav Dhal, right Mehul.
Yes sir.
Vinod Limited invited application for three thousand nine point debenture hundred at a premium of, ये है question mark.
Yes sir.
The full amount, underline the word, the full amount payable on application. Application were received for four thousand debenture and the all excess money were rejected. If the applic-, company has refunded one lakh fifty thousand, then the security premium account to be credited. Security premium account कितने से क्रेडिट होगा? अब आप ये देखो, इसको हैंडल कैसे करना है। सवाल पढ़ के तो एक बार तो आदमी बुखला गया, हाय हाय ये क्या आ गया यार, कैसे करूँगा, मेरे दिमाग में, मेरे दिमाग में कैसे आएगा। अब आप सिंपल सी बात है, आपने कितने डिबेंचर इशू किए हैं बेटा? तीन लाख। अब सर मेरे को सिक्योरिटी प्रीमियम का तब तक अमाउंट नहीं पता लगेगा जब तक ये नहीं पता लगेगा। रचित मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
अब मेरे पास चार ऑप्शंस है। अब देखो कहाँ से पकड़ना है इसकी, कहते ना, इसकी गर्दन कहाँ से पकड़नी है इस आंसर के लिए। अब आप ये बताइए, फुल पेमेंट मिल रही है आपको? आपको फुल पेमेंट एप्लीकेशन पे मिल रही है कि नहीं मिल रही रचित जी?
मिल रही है सर।
अब आपको चार हजार डिबेंचर की एप्लीकेशन मिली,
Yes sir.
आपने इशू कितने करने हैं?
Three thousand.
इसका मतलब आपने डेढ़ लाख रिफंड किया है, ये टोटल रिफंड किया फुल, आपने कितने एक्सेस एक हजार डिबेंचर थे कि नहीं थे? तो यानी कि आपने वन फिफ्टी के हिसाब से रिफंड किया,
Yes sir, same. हाँ जी सर।
तो इसका मतलब सौ प्लस पचास हो गया। यस और नो?
Yes sir.
Ayushi Agarwal समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
और क्या पूछ रहा है? सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट कितना हो जाएगा? थ्री थाउजेंड इंटू फिफ्टी, डेढ़ लाख। ऑप्शन नंबर ए आंसर आएगा कि नहीं आएगा? बताइए। जब आप सवाल पढ़ रहे थे तो क्या लग रहा था और अब क्या लग रहा है आपको? आइए the next sum. VK Limited issued 2011% debenture of 100 at a discount of 5% on 1st April. The full amount was payable on application. The underline the word 11% debenture credit. आपको पता है लमसम का मेथड हो, चाहे पार वाला हो, चाहे प्रीमियम वाला हो, चाहे डिस्काउंट हो, डिबेंचर तो फेस वैल्यू से क्रेडिट होता है। डिबेंचर तो फेस वैल्यू से ही क्रेडिट होता है। डिबेंचर फेस वैल्यू से ही क्रेडिट होता है। रिधिमा यस और no?
Yes sir.
Ridhima Negi
Yes sir.
तो आपने डिबेंचर कितने इशू किए हैं? ये नंबर ऑफ डिबेंचर है दो हज़ार। तो आपका इशू प्राइस चाहे कुछ भी हो, डिबेंचर तो फेस वैल्यू से क्रेडिट होगा, और फेस वैल्यू क्या थी उसकी? सौ रुपये। तो डिबेंचर कितने से क्रेडिट होगा? दो लाख रुपए से। समझ आ गया कि नहीं आ गया? कनव आनंद, माधव ढल, angel.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
आइए question number seven. Vinod limited issue ten thousand equity share of ten each at a premium forty percent payable, आठ रुपए एप्लीकेशन, अंडरलाइन द वर्ड, फिर यहाँ गया अलॉन्ग विद प्रीमियम, यानी कि दस प्लस चार आठ छः, ये क्या हो जाएगा? टू प्लस फोर। एक बार मैं आपको मौका देता हूं जरा निकालने का आंसर। आपको टाइम दे दिया गया था, आपने आर्यन गर्ग जी का डाउट है कि सर कैसे आएगा। इधर देख बेटा, आपको क्या निकालना है? How much the total amount security premium, underline the word receive कितना हुआ है आपको टोटल सिक्योरिटी प्रीमियम। आप ये बताओ बेटा, आपका प्रीमियम कितना था बेटा? चार रुपए था। आप ये बताओ दस हजार इंटू चार, टोटल जो प्रीमियम ड्यू होना था वो चालीस हजार होना था, यस और नो? अब आपको बोला है कि के ने, जिसको होल्डिंग मतलब पांच सौ शेयर थे, उसने कितने पे किए हैं बेटा आपको? पंद्रह सौ रुपए पे किए हैं। तो आर्यन गर्ग, आपको मैंने एक चीज बताया था, जो हमारी पहले जो एडजस्ट किए जाते हैं पैसे, वो एडजस्ट किए जाते हैं कैपिटल के। मान लीजिए अब आपको बताओ ये पंद्रह सौ रुपये हैं कि नहीं है? अब पंद्रह सौ रुपये में जो पोर्शन, अब इसको पांच सौ शेयर दिए गए और आपके पास टू प्लस फोर की वो है कि नहीं है, ये ये सिचुएशन है कि नहीं है? तो पहले पंद्रह सौ में पांच दूनी दस, एक हजार रुपए कैपिटल के पोर्शन को पूरा कर दिया आपने। आर्यन गर्ग, यस और नो?
यस.
इसका मतलब के ने आपको सिर्फ पांच सौ रुपए एसपीआर के दिए, पांच सौ रुपए एसपीआर के दिए कि नहीं दिए?
यस.
जबकि उसका एसपीआर ड्यू कितना बन रहा था? फाइव हंड्रेड इंटू फोर,
हम्म टू थाउजेंड.
दो हजार, दो हजार में पांच सौ आपको सिक्योरिटी प्रीमियम के मिल गए,
हम्म।
तो इसका मतलब पंद्रह सौ नहीं मिले,
ठीक है।
तो आप पंद्रह सौ इसमें से माइनस करेंगे।
Okay sir.
अब बताओ समझ आ गया कि नहीं आ गया?
यस.
समझ आ गया? क्वेश्चन है बढ़िया, दिमाग की बत्ती जलेगी तुम्हारी सबकी अब, अगर ये सारे पेपर कर डाले तुमने। आइए अगला सवाल, एक्स एंड वाई, अब मैं फटाफट मैं कराता जाऊंगा आपके साथ। X and Y profit share equally, interest on capital of the partnership deed thirty thousand twenty thousand, but underline the word due to insufficient profit. Why was profit credited अट्ठारह हजार only, profit at the end of the year before providing the interest on capital was, कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने से पहले प्रॉफिट क्या था। सबसे पहले बात, जैसे ही इनएडिक्वेट कैपिटल की बात आए, इनसफिशिएंट की बात आए, तो आपके दिमाग में एक बात आ जाती है कि इन केस ऑफ, मैं इसके बारे में पूरा कॉन्सेप्ट बताऊंगा, Interest on capital, if the partnership deed, no partnership deed, no IOC allowed. और पार्टनरशिप डीड है, in case of profit full IOC allowed, in case of loss no IOC allowed, in case of profit, in case of adequate profit full IOC allowed, in case of inadequate profit then profit are divide in the ratio of IOC, in the ratio of IOC. अब आपको ये बताइए, इस केस में रूल तो ये होना चाहिए आईओसी, यहां पर आपको थ्री टू टू की रेशियो दे रखी है, in the ratio of IOC या in the ratio of capital, क्योंकि यहां पर ओपनिंग कैपिटल दे रखी है आपको, तो यहां पर मैं कैपिटल रेशियो भी ले सकता हूं, but the appropriate word is in the ratio of IOC. अब आप ये बताइए, जब इनसफिशिएंट प्रॉफिट होगा तो आपका जो प्रॉफिट बांटा जाएगा वो किस रेशियो में बांटा जाएगा? थ्री टू टू में। अब आपको किसका प्रॉफिट पता है? वाई का प्रॉफिट पता है, वाई का हिस्सा कितना था? अब आप यूनिटरी मेथड लगा सकते हैं, टू बाई फाइव के लिए था अट्ठारह हजार, तो वन के लिए कितना हो जाएगा? तो आंसर कितना आएगा? पैंतालीस हजार प्रॉफिट आएगा कि नहीं आएगा? मेहुल समझ आ गया कि नहीं आ गया?
हाँ जी सर।
एंजल, माधव, कनव,
आ गया सर।
सर।
हाँ जी बोलो एंजल।
कुछ नहीं सर, मैंने बोला ओके।
ओके थैंक यू। बताइए किसी को कोई डाउट है तो बताइए। Are N Sachdeva,
No sir.
चलिए आगे। A partner who is already retire, why is also continue the liable to third party for the act of the firm even after his retirement. आपको पता है एक्ट बिफोर रिटायरमेंट, हमारा एक लॉ है पार्टनरशिप में कि जब पार्टनर रिटायर होता है तो अपने जो उसने रिटायरमेंट के पहले के कार्य किए होते हैं, एक्ट बिफोर रिटायरमेंट के लिए वो लायबल होता है, पर एक्ट आफ्टर रिटायरमेंट के लिए वो लायबल नहीं होता अगर वो पब्लिक नोटिस दे दे कि मैंने ये फर्म रिटायर कर दी है, मैं इस फर्म से रिटायर हो चुका हूं। तो बताइए ऑप्शन क्या होगा? वो कब लायबल होगा? जब वो गिवन नोटिस रिटर्न में पब्लिक को नोटिस नहीं देगा। तो बेटा इसके ऊपर सवाल थ्योरी के ऊपर आ जाए तो तभी आप कर पाओगे। यानी कि कहने का तात्पर्य ये है शौकीन सर कि एक पार्टनर अगर रिटायर हो गया तो रिटायर के रिटायरमेंट से पहले के जो कार्य हैं उसके लिए वो बाध्य है, लायबल है, पर रिटायरमेंट के बाद के कामों के लिए वो बाध्य नहीं होगा अगर वो पब्लिक नोटिस दे देता है कि जी मैंने ये फर्म छोड़ दिया, अब मेरा कोई इनके साथ नाता नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही है? जैसा कि प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन को डिस्कस करते हैं। दक्षिता सवाल को पढ़ बेटा, read the following situation, answer number nine और टेन का आंसर देना है मुझे। That the case based study question. X and Y are equal partner, X to get a commission of 10% on net profit before charging such commission. Y is to get a commission of 8% on net profit after charging all commission. Net profit for the year कितना निकालना है? Was net profit after commission Distribute among the partner thirty seven five hundred each, X get a commission of nine thousand. अब आपको एक्स की कमीशन दे रखी है, फार्मूला क्या होता है? मैनेजर कमीशन जैसे partner commission is equal to नौ हजार आपको कमीशन दे रखी है, उसका फार्मूला क्या होता है? Net profit before commission into rate upon hundred. ये बात समझ में आ गई, राइट? और रेट कितना था? दस परसेंट था, तो nine thousand into net profit before commission into ten upon hundred. तो ये बताओ नब्बे हजार आ गया कि नहीं आ गया? रचित समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
अब इधर देख बेटा, अब दूसरा क्वेश्चन क्या है, वाई की कमीशन निकालनी है, यहां पर क्या लिखा है thirty seven five hundred each, तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, डिविजल प्रॉफिट पिचहत्तर हजार। यहां प्रॉफिट कितना आ गया नब्बे हजार। यहां पर उसकी कमीशन कितनी थी नौ हजार, तो दोनों तरफ का जो बैलेंस बराबर होता है कि नहीं होता? तो यहां कितनी आ गई बताओ, समझ आ गया कि नहीं आ गया? <laughs> खोदा पहाड़ निकला चूहा चूही। बेटा पिचहत्तर हजार कहां से आया? ये देख वो क्या कह रहा है, profit after distribute among the partner thirty seven five hundred each, इसको दो से मल्टीप्लाई करेगा तो टोटल डिविजल प्रॉफिट पचहत्तर हजार आ गया कि नहीं आ गया? ईच, ईच है ना, ईच वर्ड लिखा है, टोटल नहीं लिखा हुआ। अब बताओ छह हजार किस किस का आया था बेटा? खुशी पटनायक, आइए आगे। तो इसका एक तो हो गया नब्बे हजार और एक हो गया छह हजार। अब आ जाओ, underline the word, identify the wrong statement. कौन सी स्टेटमेंट इसमें गलत है? Number one, balance of a current account may be have a debit and credit balance. सच्ची बात है ये, सच्ची बात है ये। गाना था गंदी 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 बात, पर ये वाला सवाल क्या है? सच्ची बात और झूठी बात, राइट। फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में भी have a debit और क्रेडिट बैलेंस, ये भी सच्ची बात है। Fix capital have a credit balance always, ये भी सच्ची बात है, हैं? सच्ची बात है। अब आप कहोगे सर चौथी बची है, चौथी झूठी बात होगी। Balance of current account may change when capital introduce और विड्रॉ बाय the partner, ये झूठी है। चल झूठी, चल झूठी। कैसे झूठी है? जब आप करंट अकाउंट बनाते हैं तो जब आप एडिशनल कैपिटल लगाते हैं और कैपिटल को या ड्राइंग करते हैं आउट ऑफ कैपिटल, तो वो एंट्री आपकी कहाँ जाती है? कैपिटल अकाउंट में जाती है कि नहीं जाती दक्षिता?
Yes sir.
तो ये झूठी बात हो गई कि नहीं हो गई? यस और नो? एंजल यस और नो? The answer is समझ आ गया कि नहीं आ गया? रचित,
वापस बताना एक बार
कौन सी वाली, यही वाली बात?
यही वाली बात।
अच्छा पहले बताए इसमें मुझे झूठी बात बतानी है कि कौन सी झूठी स्टेटमेंट है इसमें? चल झूठी।
हाँ जी।
Balance of current account may have a credit और डेबिट बैलेंस। करंट अकाउंट के बैलेंस डेबिट भी हो सकते हैं बेटा। इसके ऊपर बहुत साल पहले एक क्वेश्चन आया था, आपको मैं याद कराना चाहूंगा कि बिजनेस को कंटिन्यूअस लॉस होता जा रहा है। रचित अरोड़ा, बिजनेस को कंटिन्यूअस लॉस होता जा रहा है in spite of regular losses, पर कैपिटल बैलेंस जो थे वो आपके पॉजिटिव थे, क्रेडिट थे। किस कंडीशन में?
तो फिक्स्ड कैपिटल मेथड फॉलो कर।
आपको पता है जब आप करंट अकाउंट बनाते हैं तो जितने भी प्रॉफिट और लॉस है वो तो करंट अकाउंट में जाते हैं। मेरी बात आर एन सचदेवा समझ आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
तो कैपिटल का करंट का बैलेंस क्रेडिट और नेगेटिव, क्रेडिट और डेबिट दोनों हो सकते हैं कि नहीं हो सकते?
हाँ जी।
तो ये तो सच्ची बात हो गई कि नहीं हो गई?
हम्म।
यस और नो मेहुल?
हाँ जी सर।
दूसरा, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में हैव क्रेडिट और डेबिट बैलेंस, ये भी हो सकता है। फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में तो अकाउंट ही एक बनता है, प्रॉफिट और लॉस हो तो उसमें भी नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों हो सकती है, ये भी सच्ची बात है।
Yes sir.
अब फिक्स कैपिटल अकाउंट का हमेशा पॉजिटिव बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है, ये भी सच्ची बात है,
ये क्यों सच्ची बात?
क्योंकि फिक्स कैपिटल के अंदर, हाँ एग्जांपल देता हूँ, फिक्स कैपिटल में सिर्फ तीन ही एंट्रियां आती हैं, ओपनिंग बैलेंस या एडिशनल कैपिटल या ड्राइंग आउट ऑफ कैपिटल,
ऐसे मतलब एग्जांपल देना। अच्छा ठीक है।
राइट?
हम्म।
लॉस तो आता नहीं है
नहीं आता।
फिर, तो ये भी सच्ची बात हो गई।
ठीक है।
अब अगला बच गया, अब ये थोड़ा ना कि तो तीन बच गए या चौथा तो, चौथा तो होगा ही होगा, ऐसे नहीं, इसका भी प्रॉपर रीजन है। Balance of current account will be change when capital introduce. जब आपका balance of current account, underline the word current account, आप ये बताओ जब आप करंट अकाउंट बनाते हैं तो जो आपकी एडिशनल कैपिटल आती है, अभी दो मिनट पहले डिस्कस किया, एडिशनल कैपिटल है, capital out of drawing out of capital कहाँ आती है? कैपिटल अकाउंट में आती है।
कैपिटल अकाउंट में आता।
तो ये बात झूठी हो गई कि नहीं हो गई?
हाँ जी।
अब बताओ कोई डाउट इसमें?
ठीक है।
चारों स्टेटमेंट मैंने आपके साथ अच्छे से डिस्कस कर ली
नहीं सर।
है? नहीं सर?
डाउट नहीं है, डाउट नहीं है, डाउट नहीं है।
अच्छा, कह रहा सर अच्छे से डिस्कस नहीं करी मैंने। रिधिमा गोयल, जानवी, अनन्या, मेहुल, एंजल, माधव, समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes.
आ गया sir.
Yes sir.
गर्वित,
यस सर, एक सेकंड मैंने।
जितना तूने कॉपी वगैरह फोटो भेज। क्वेश्चन नंबर बारहवां रीड करो आप। पढ़ लिया आप लोगों ने क्वेश्चन बेटा दक्षिता?
ये ऐसे आ गया नाइन्टी थाउजेंड।
कैसे? आपको कह रहा था कंपनी रिजेक्ट करी, कंपनी रिजेक्ट एप्लीकेशन फॉर दो lakh share except full application of eighty thousand share and make a pro rata allotment ten thousand share to the applicant of पचास हजार share. Number of share issued by the company. Company ने कितने शेयर इशू करे हैं? अब आपको क्या दे रखा है, अस्सी हजार वालों को हमने अस्सी हज़ार दे दिए। प्रोटा में ten thousand share to the applicant, पचास हज़ार वालों को दस हज़ार दे दिए, दो लाख वालों को रिजेक्ट मार दिया। तो हमसे वो क्या पूछ रहा है? तो इशूड कितना हो गया? नब्बे हज़ार। अगर मैं यहाँ पे कह दूँ कि मुझे ये बताओ नंबर ऑफ एप्लीकेशन कितनी रिसीव हुई थी, नंबर ऑफ, मैं एग्जामिनर होके थोड़ा सा इसको घुमा भी तो सकता हूँ बेटा मैं, आयुषी यस और नो?
Yes sir.
अगर मैं यहाँ पे पूछूँ कि नंबर ऑफ एप्लीकेशन कितनी मिली थी तो कितना आएगा? थ्री थर्टी आएगा कि नहीं आएगा? नंबर ऑफ एप्लीकेशन कितनी रिसीव हुई थी रिधिमा, तो थ्री थर्टी आएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir.
सबको समझ, रिधिमा नेगी समझ आ गया बेटा? माधव, एंजल, मेहुल, Ananya,
Yes.
आ गया सर।
दोनों से थोड़ा सवाल पूछा जा सकता है, कुछ भी पूछा सकता है, आपका तो मेंटल लेवल चेक करना है उसने। आर एन सचदेवा जी यस और नो?
Yes sir.
अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर तेरह रीड करो आप बेटा। This question is purely theory based question, right Dakshita?
Yes sir.
आप मुझे इसका आंसर बता सकते हैं वैसे? नहीं। रिधिमा नेगी? नहीं। आर्यन गर्ग डीपीएस? हाँ जी,
सर ए या सी में से कोई होगा मेरे ख्याल से।
सर सी है।
ए या सी में से कुछ होगा बेटा, एमसीक्यू में ए और सी नहीं होता, क्योंकि या तो यहाँ पर ये हाल होगा, या तो बाबा जी रेल में या जेल में। चलो मैं बताता हूँ आपको, आइडेंटिफाई था, फिर वही वाली बात। आजकल मैंने क्या बोला, एग्जामिनर की एक सीधी सीधी कहानी नहीं पूछता वो, वो तो एक तो गाना गवाता है ना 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 ना, एक तो वो रॉन्ग स्टेटमेंट और ये नहीं है, इसमें से ये चीज नहीं है, not a note. मैंने आपको बोला जिंदगी में बड़ा काम आता है, पैसे वाला नोट, कॉपी का नोट और किसी को ना करना नोट। रचित थोड़ा यस और नो,
Yes sir.
ये जिंदगी बदल देता है आपकी। तो वो क्या कह रहा है, आइडेंटिफाई द रॉन्ग स्टेटमेंट, यानी कि क्या बताना है मुझे यहां पर, चल झूठी। अब स्वेट इक्विटी, सबसे पहले सर ये स्वेट इक्विटी नाम का बला क्या है? स्वेट इक्विटी सुना देखा देखा सा लग रहा है, सुना सुना सा लग रहा है, पर याद नहीं आ रहा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जब मैंने कंपनी अकाउंट्स की पहली क्लास ली थी तो मैंने आपको कहा था कि कंपनी अब शेयर जो है वो डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकती एक्सेप्ट स्वेट इक्विटी। तो वन मार्कर का सवाल हो गया। तो स्वेट इक्विटी शेयर क्या होता है, कंपनी अपने एम्प्लॉइज को, डायरेक्टर को डिस्काउंट पे शेयर इशू करती है फॉर टेक्निकल नो how या rights of intellectual property, right. और इसके लिए स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना जरूरी है। तो यहां पे हमें क्या बताना है, चल झूठी, तो बताओ sweat equity share can be issued in lieu of know how and intellectual property, ये क्या है, सच्ची बात है। ये क्या है, सच्ची बात है। दूसरा sweat equity share can issued at discount, ये भी क्या है, सच्ची बात है।
Private placement of share can be made only through IPO, ये है चल झूठी। प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ शेयर क्या होता है? कंपनी अपनी, कंपनी अपनी लिक्विडिटी को डाइल्यूट करती है, पब्लिक को शेयर इशू नहीं करती उस केस में, आईपीओ नहीं लेके आती। आईपीओ का मतलब होता है initial public offer. Private placement में कंपनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, रिलेटिव्स को, बड़े-बड़े बिग इंस्टीट्यूशन को शेयर्स इशू कर देती है। इसका फायदा क्या होता है कि इसमें कॉस्ट कम आती है कंपनी की। Right Rachit Arora ji?
Yes sir, flotation cost नहीं।
That the private placement of share BSE का पार्ट है, और इसके लिए भी इसके अंदर लॉक इन पीरियड कोई बताएगा कितना लॉक इन पीरियड होता है कि प्राइवेट प्लेसमेंट वाले शेयर कितने साल तक शेयर नहीं बेच सकते?
अ, तीन साल।
तीन साल, वेरी गुड। तीन साल तक वो शेयर नहीं बेच सकते, लॉक इन पीरियड में रहते हैं वो। तीसरा है प्राइवेट, तो ये क्या चल झूठी। और एम्प्लॉय ऑप्शन, स्टॉक ऑप्शन क्या होता है? कंपनी अपने एम्प्लॉइज को प्री डिटरमाइंड प्राइस के ऊपर, underline the word pre determined price पे शेयर इशू करती है। सबसे पहले इंडिया में जो ई सॉप दिया गया वो इन्फोसिस कंपनी ने दिया था, और अपने एम्प्लॉई में, चाहे एम्प्लॉई वो किसी भी ग्रेड का हो, चाहे फोर्थ लेवल का था, उसको भी दिए गए थे ESOP, employee stock option. Underline the word pre determined. Let's say इसका फायदा क्या होता है बेटा, नॉलेज के लिए बताना चाहूंगा ई सोप के ऊपर थ्योरी। आपको रचित अरोड़ा जी, आपने किसी कंपनी में इंटरव्यू दिया, राइट?
Yes sir.
आप वहां पे सबसे पहले अपनी सैलरी नेगोशिएट करेंगे,
हाँ जी सर।
सैलरी डिसाइड हो गई। अब कंपनी आपको ये कहती है कि अगर आपने तीन साल तक ये कंपनी नहीं छेड़ी, छेड़ी क्या छोड़ी, तो आपको ये <laughs> अगर आपने तीन साल तक ये कंपनी नहीं छोड़ी, आज हमारी कंपनी का जो शेयर प्राइस है लेट से एक हजार रुपये चल रहा है मार्केट प्राइस, हम आपको आज चार सौ रुपये का दे देंगे। तो आज का डेट, आज का रेट डिसाइड हो गया, that the pre determined price. Rachit yes और no, that is four hundred rupees.
Yes.
और आपको लग रहा है कि आपने कंपनी ज्वाइन इसलिए करी है कि आपको उसमें ग्रोथ मिल रही है,
यस।
और कंपनी को भी चाहिए कि रोज रोज लेबर टर्नओवर ना हो, तो आपको एक बेनिफिट दिया जाएगा कि अगर आप तीन साल तक कंपनी को नहीं छोड़ते हैं तो आफ्टर थ्री ईयर आपके पास एक राइट है कि आप, आपको कंपनी जो प्री डिटरमाइंड रेट पे जो आज डिसाइड हुआ है उस रेट पे आपको शेयर मिल जाएंगे। अब किस्मत आपकी है, मान लीजिए एक हज़ार का शेयर पाँच हज़ार में हो गया, तब तो आपकी बल्ले बल्ले, पर अगर कंपनी वाइंडिंग अप में चलेगी तो सब थल्ले थल्ले। <laughs>
हाँ जी सर।
समझ आ गई कि नहीं आ गई? क्या सर आप भी यार, है?
आ गए सर।
<laughs> बेटा मजा तो ऐसा ही आता है ना यार क्लास में यार। <laughs> तो ये बताइए, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है बेटा? स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। स्वेट इक्विटी के लिए भी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। तो आंसर क्या हो गया? आंसर आपका क्या हो गया? Option number C is the right answer. बताइए किसी को कोई डाउट? आइए, ये सवाल तो सारे बच्चे आप ही कर सकते हैं। शौकीन सर का डाउट है, सर ये सवाल मेरे से नहीं हो रहा, तो लो मैं करवाता हूँ। At the time of reconstitution partnership, average capital employed 550, average profit 80,000, normal rate of return 10%, goodwill of firm 4 year super profit. आपको पता है सुपर प्रॉफिट में गुडविल ऑफ फर्म क्या होता है? Super profit into number of year purchase, right. अब सुपर प्रॉफिट का मतलब क्या होता है बेटा? Average profit minus normal profit. और नॉर्मल प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? Capital employed into normal rate of return divide by 100। अब तुझे क्या क्या गिवन है? कैपिटल एम्प्लॉयड पता है पचास, पाँच लाख पचास हजार है, इस पर कितनी रिटर्न मिल रही है तेरे को? 10%। तो नॉर्मल प्रॉफिट बिजनेस का कितना हो गया? 55। एवरेज प्रॉफिट कितना था? 80। तो सुपर प्रॉफिट कितना हो गया बेटा? 25,000। और नंबर ईयर परचेज कितने थे? 4। तो 1 लाख रुपए आ गया कि नहीं आ गया? चट मंगनी पट ब्याह हो लिया। देख सवाल में जल्दी जल्दी करना बेटा सवाल आपको। रिधिमा नेगी, आर एन सचदेवा समझ आ गया कि नहीं आ गया? कंवल आनंद समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पर झूठी झूठी बात तो बहुत पढ़ ली, अब कौन सी बात आ गई? सच्ची बात। जरा सच्ची बात करके बताओ कौन सी है इसमें। देखिए क्लास में डिस्कशन करने से 3 आंसर हमारे सामने आए। अब चेक करते हैं कि कौन सा आंसर ठीक है। Identify the correct statement applicable in the absence of partnership deed, in the absence of partnership deed. तो पार्टनरशिप डीड में अब मैं आपके साथ पहले डिस्कस करूंगा in the absence of partnership deed क्या क्या प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं। मैंने आपको कहा था ना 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 ना, no salary allowed to any partner, no interest on capital allowed to any partner, no interest on drawing charge by the firm to any partner, interest on partner loan at the rate of 6% per annum and profit and loss shared equally. तो आपको बोला गया interest on loan partner give 6% per annum, interest on drawing. तो ये बताओ इंटरेस्ट ऑन लोन क्या लिखा है? लोन टू, वहां पर कौन से लोन की बात होती है बेटा? लोन बाय पार्टनर की। लोन टू पार्टनर का मतलब होता है फर्म ने पार्टनर को दिया है, उड़ गए तोते, दक्षिता तोते उड़ गए।
यस सर, ऑप्शन बी होगा।
तो आप पर आपने तो मुझे दक्षिता बोला था वन टू एंड थ्री, तो यह तो
हाँ, वो आपने बोलने के बाद मेरे को पता चल गया ना, ऑप्शन बी होगा।
नहीं तो मोस्टली, मोस्टली क्या होना था, लोग क्या करते, लोग वन और थ्री को करते कि नहीं करते, लोग वन और थ्री। तो आपको शब्दों का बड़ा ध्यान रखना है कि ये क्या लिखा है, loan to partner. Loan to partner का मतलब है, और ये आपकी प्रैक्टिकल में भी गलती हो सकती है। पता लगा जी सवाल में आ गया एमआरआई करना और आपने लोन टू पार्टनर का डीड में दिया, होशियार बन गए, छह परसेंट लगा दिया। और सर मैंने तो ये भी पढ़ लिया था कि जुलाई में बिजनेस स्टार्ट किया है, नौ महीने का लगाया, अबे बेड़ा गर्क कर दिया तूने, सब कुछ बेड़ा गर्क कराया तू है कराई। बाहर आके जब मुझे ऐसे रिस्पॉन्स मिलते हैं ना, फिर मैं कुछ बोलता नहीं। मैंने कहा अब इसका दिल टूट जाएगा अगर मैंने बता दिया तो, अगला पेपर सफर कर जाएगा। ठीक है बेटा, तो तूने करके आई, ठीक करके आई, अब जो कर दिया बढ़िया कर दिया। <laughs> क्यों रचित जी?
Yes sir.
तो आंसर क्या होगा? आइए अब आंसर को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। खुशी पटनायक मेरी आवाज, अब खुशी पटनायक जी,
हाँ सर मुझे एक डाउट है।
Yes sir.
खुशी पटनायक रुक जाओ पहले। खुशी पटनायक जी, अब आपको आंसर पता लगा?
Yes sir, B part ही होगा।
करेक्ट। ये क्या है?
मैंने लोन बाय पार्टनर पढ़ लिया था।
झूठी, चल झूठी, चल झूठी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल will allowed, ये है सच्ची बात। और salary can be allowed only charge not as appropriation, चल झूठी। तो option number three, option number B is the right answer. देखिए एक एक सवाल के अंदर सारे कॉन्सेप्ट मैं आपको कोशिश कर रहा हूं कवर कराने की, ताकि आपको सारे चीजें रिकॉल हो जाए। राइट रिधिमा गोयल, रिधिमा नेगी, मेहुल नारंग।
Yes sir.
Yes.
अगला क्वेश्चन रीड करते हैं हम। X Y Z and partner in the firm five to three X guaranteed profit of twenty thousand to Z. X ने गारंटी करी है कि बीस हजार रुपए जेड को तो मिलेंगे ही मिलेंगे भाई, आंधी आए तूफान आए। अब प्रॉफिट हुआ, नेट प्रॉफिट हुआ अस्सी हजार रुपए का, underline the word net profit. अब एप्रोप्रिएशन वाली कोई भी आइटम नहीं है। जो प्रॉफिट की जो बात होती है आयुषी अग्रवाल, वो डिविजल प्रॉफिट की बात होती है। अब इसमें कोई आईओसी नहीं है, कोई आईओडी नहीं है, तो यही एट्टी थाउजेंड आपका डिविजल प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा? और हम गारंटी में मानते हैं गारंटी नाम की कोई चीज नहीं है। किसको गारंटी दी थी? जेड को। तो आप क्या करोगे, अस्सी हजार इंटू टू बाई टेन कितना हो गया, सोलह हजार। नॉर्मल केस में जेड को कितने मिल रहे हैं, सोलह हजार मिल रहे हैं। अब वो क्या करेगा, हाय हाय करेगा, हाय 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 हाय, मेरे को बीस हजार प्रॉफिट देना था, आप मुझे कितना दे रहे हैं? सोलह। कितने का फटका लग रहा है मेरे को? चार हज़ार का। कौन बियर करेगा ये? एक्स बियर करेगा। अब एक्स को कितना प्रॉफिट मिलना चाहिए? कैसे मिलना चाहिए? एक्स का प्रॉफिट कितना था? अस्सी हज़ार इंटू फाइव बाई टेन, चालीस हज़ार। उसमें से डेफिशिएंसी माइनस चार हज़ार की डेफिशिएंसी वो जेड को देगा तो उसके पल्ले कितने पड़ेंगे? छत्तीस। The answer is option number C. The answer is option number C. बताइए समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
चलिए आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप करके दिखाओ, डिसोल्यूशन का सवाल है। दक्षिता, डिसोल्यूशन का सवाल है ये।
Yes sir.
Realisation का प्रॉफिट लॉस पूछ रहा है वो।
Yes sir.
अब आपको बता रहा हूँ आपने गलती क्या की होगी। आपको मैं यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा जो आप कॉमन मिस्टेक करेंगे। आपको पता है कि अगर लाइबिलिटी के बारे में कुछ ना दिया हो तो हाथ जोड़ के पेमेंट देनी है, पर अगर एसेट के बारे में कुछ ना दिया हो और वो एसेट हमारी दो तरह की होती है, टेंजिबल और इंटेंजिबल। अगर वो टेंजिबल एसेट्स है तो उसको बुक वैल्यू पे रियलाइज करेंगे, और अगर वो इंटेंजिबल एसेट्स है तो उसे कुछ नहीं करेंगे, राइट। अब आपने रियलाइजेशन अकाउंट बनाया, ये ले बना लिया, एसेट को ट्रांसफर करा साठ हजार रुपये, लाइबिलिटी को ट्रांसफर करा नब्बे हजार रुपये, realisation expenses paid by firm आठ हजार रुपये। अब ये बता, कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी है तो ये नब्बे हजार तू पेमेंट करेगी कि नहीं करेगी?
Yes sir.
और ये जो तेरी एसेट है, ये दोनों की दोनों एसेट बुक वैल्यू पे रियलाइज होगी कि नहीं होगी?
Yes sir.
तो कितने रियलाइज हो गए? साठ हजार। अब बता प्रॉफिट आ रहा है कि लॉस आ रहा है? चेक कर।
हाँ जी सर।
अब बताओ आंसर मेहुल क्या आ रहा है आपका? Which option is right?
Sir D.
D. आठ हजार का रियलाइजेशन का लॉस आ गया कि नहीं आ गया? चलें आगे। बताओ एक एक सवाल को डिस्कस करने में कितना टाइम लग रहा है। Question number seventeen, X and Y are partner, give the journal entry to distribute workman compensation of ninety thousand at the time of retirement of Z. Underline the word retirement के टाइम पे ट्रीटमेंट करना है। तो आप ये बताइए, आपके पास डब्ल्यू सी आर कितना था? नब्बे हजार, क्लेम कुछ नहीं था, तो तीनों में बढ़ जाएगा बेटा, यस और नो? अब आपको यहां पर एक चीज ध्यान रखनी है, general workman company reserve distribute होना है तो आपको यहां रखना है कि अगर यहां पर फिक्स कैपिटल दे रखा होता तो सारी एंट्री करंट अकाउंट में होती, पर यहाँ पर आपको कुछ नहीं दिया हुआ कि कैपिटल अकाउंट कैसे मेंटेन करना है, तो हम ये मानेंगे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल है, तो आपकी जनरल एंट्री क्या बनेगी? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व अकाउंट लिखो, workman compensation reserve account debit, और प्रॉपर जर्नल का फॉर्मेट बनाएंगे आप, प्रॉपर जर्नल का फॉर्मेट बनाएंगे नहीं तो नंबर कट जाएंगे। Journal date particular L F debit credit in rupees लिखो। वर्कमैन कंपनसेशन डब्ल्यू सी आर नहीं चलेगा, डब्ल्यू सी आर नहीं चलेगा, पूरा लिखोगे workman compensation reserve account debit to X capital account to Y capital account to Z capital account, और रेशो दी नहीं हुई तो equal equal thirty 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 Z capital लिख बेटा रिद्धि। माधव एंजल समझ आ गया कि नहीं आ गया बेटा?
आ गया sir.
Yes sir.
Angel, Mehul, Khushi Patnaik, Garvit, आन, Kamal Anand, Aryan Sachdeva, Ridhima Goyal.
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Okay, the second there is a compensation claim thirty thousand, तो workman compensation reserve account debit ninety thousand to claim for W workman compensation thirty thousand, बाकी सिक्सटी बच गया, twenty twenty twenty, to X capital twenty, to Y capital twenty, to Z capital twenty, और नरेशन लिखो दोनों में। हाँ जी, हाँ नाइन्टी थाउजेंड। खुशी पटनायक हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
Mehul Narang, Angel, Aryan Sachdeva.
हो गया सर।
क्वेश्चन नंबर एटीन आप पहले खुद पढ़ेंगे, खुद करेंगे, फिर मैं करूंगा। बेटा कल साढ़े दस बजे क्लास होगी और गाड़ी यहां से आगे जाएगी, राइट दक्षिता?
Yes sir.
चलिए बेटा, thank you.
Thank you sir, bye.
Thank.